नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा covid से संबंधित एक न्यूज़ के बारे में। पिछले कुछ दिनों से न्यूज़ में ये आ रहा है कि neanderthal DNA भारत के लोगों को covid के खिलाफ प्रोटेक्शन दे रहा है, बचाव कर रहा है। भारत में covid का इतना असर नहीं हुआ है जितना यूरोपियन या फिर नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज में हुआ है। उसके पीछे इस neanderthal DNA को भी अब एक रीज़न माना जा रहा है। इस पर एक स्टडी प्रकाशित हुई है नेचर पत्रिका में, तो इसी को मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगा, इसी को हम डिस्कस करेंगे। Neanderthal कौन थे, किस प्रकार से ये DNA इंसान को covid के खिलाफ प्रोटेक्शन दे रहा है। अब आप लोगों से एक जानकारी साझा करना चाहता हूँ कि मॉडर्न इंडिया के स्टैटिक सिलेबस पोर्शन को मैं कवर करूंगा Pathfinder चैनल पर। 1 मार्च से ये सीरीज शुरू होगी और इसमें पूरा मॉडर्न इंडिया जो UPSC प्रीलिम्स में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको मैं कवर करूंगा। आप में से कई लोगों ने कमेंट किया और मुझे मैसेज भी किया कि मैं स्टैटिक पोर्शंस को कवर करूं, तो बिल्कुल आपकी इच्छा के अनुसार ही यहाँ पर मॉडर्न इंडिया को मैं कवर कर रहा हूँ। I start with modern India, धीरे धीरे हम दूसरे टॉपिक्स को भी हिस्ट्री के कवर करेंगे। तो डेली एक लेक्चर मॉडर्न इंडिया का अब आपको देखने को मिलेगा Pathfinder पर from first March onwards. Current affairs भी आएंगे, ऐसा नहीं है कि current affairs बंद हो जाएंगे, लेकिन मॉडर्न इंडिया का लेक्चर भी रहेगा। अब एक सवाल है आप लोगों के लिए, UPSC प्रीलिम्स 2019 में पूछा गया था। The word Denisovan is sometimes mentioned in media in reference to. अब देखो, इस तरह के क्वेश्चन है ना आपको स्टैटिक में पढ़ने को कम मिलेंगे, ये आपको current affairs से ही कवर हो सकते हैं, इसीलिए current affairs भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग समझते हैं कि current affairs यहाँ पर यूट्यूब पर हम केवल टाइम पास के लिए पढ़ा रहे हैं, टाइम पास के लिए नहीं पढ़ाते हैं, डायरेक्टली क्वेश्चंस आते हैं current affairs से। जैसे कि UPSC प्रीलिम्स में पूछा गया ये सवाल है। अब ये लेक्चर जब आपका खत्म होगा तब आपको इसका आंसर मिल जाएगा। ऑप्शंस अभी देख लो, फॉसिल है डायनासोर का, एक अर्ली ह्यूमन स्पीशीज है, एक केव सिस्टम है जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाया जाता है, या फिर एक जियोलॉजिकल पीरियड है हिस्ट्री में इंडियन सब कॉन्टिनेंट का। Unacademy कॉम्बैट संडे 28 फरवरी को होने वाला है। इसमें हिस्सा लेकर आप Unacademy की तरफ से स्कॉलरशिप्स को जीत सकते हैं और आपको अपनी तैयारी का स्तर भी पता चल जाएगा। तो इसको एनरोल करने के लिए, इसमें एनरोल करने के लिए आपको केवल एक अनलॉक कोड यूज़ करना है MAHIPAL, और यहाँ पर कोई भी पेमेंट आपको नहीं करना है। Just use the unlock code MAHIPAL और आप इस कॉम्बैट में हिस्सा ले सकते हैं। अगर आप ias एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म के माध्यम से कर सकते हैं। यहाँ पर देश के best educators daily live classes लेते हैं। यहाँ पर आपको लाइव टेस्ट क्विजेज मिलेंगे, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं और अनलिमिटेड एक्सेस है। एक बार आपने Subscription ले लिया उसके बाद आप जितना चाहें, जि, जिस भी टीचर का क्लास चाहे देख सकते हैं। यहाँ पर दो तरह के कोर्सेज हैं, प्लस कोर्स और आइकॉनिक कोर्स। इनको आप या तो एक साथ खरीद सकते हैं या फिर अलग-अलग। तो प्लस कोर्स में क्या है, बेसिकली क्लासेस अवेलेबल हैं और आइकॉनिक कोर्स में आपको एक पर्सनल मेंटोर भी मिलेगा, ये इसमें एडिशन है। तो अगर आप मान लीजिए एक साल का Subscription लेते हैं, जो कि मेरे ख्याल से मिनिमम होना ही चाहिए, एक साल से कम में UPSC एग्जाम की तैयारी नहीं हो सकती, तो आपको यहाँ पर फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ नहीं बल्कि Mahipal कूपन कोड यूज़ करके फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ पे करने हैं।
और अगर आप दो साल के लिए Subscription लेते हैं तो ये आपको पड़ेगा सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़ का, और आइकॉनिक के चार्जेस यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप ऑप्शनल की तैयारी करना चाहें तो उसके लिए भी कोर्सेस अवेलेबल हैं प्लेटफॉर्म पर। और ias एग्ज़ाम के अलावा भी जितने एग्जाम्स हैं जैसे कि SSC, banking, railways, state PCS, इनके भी कोर्सेज Unacademy पर आपको मिल जाएंगे और आपको ये प्राइस पे करना है after using the code Mahipal. Do not pay this price. यहाँ पर आपको सीधा टेन परसेंट discount मिल जाएगा इस कूपन कोड को इस्तेमाल करने के बाद। कुछ दिन पहले एक शोध पत्र प्रकाशित हुआ था जिसमें जापान और जर्मनी के साइंटिस्ट ने ये क्लेम किया है कि भारत के लोग covid 19 को इतना covid 19 भारत के लोगों पर इतना असर क्यों नहीं कर पाया, उसके पीछे रीज़न इन्हें मिल गया है। इन्होंने रीज़न क्या बताया है कि इंसान की जो अभी की स्पीशीज़ है होमोसेपियंस और निएंडरथल्स के बीच में जो इंटरब्रीडिंग हुई थी, जिसके कारण जेनेटिक मटेरियल मिक्स हो गया पैंतीस हज़ार से चौबीस हज़ार साल पहले, उसके कारण भारत के कई लोग इस DNA को कैरी कर रहे हैं जो neanderthal से आया है। और इस DNA का जो फ्रीक्वेंसी है वो भारत में ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट है, यानी कि भारत की ऑलमोस्ट आधी आबादी इस neanderthal जीन को कैरी करती है, जिसके कारण covid 19 का असर हमारे देश में कम हुआ। अब ये neanderthal कौन है, कौन से जेनेटिक मटेरियल की यहाँ बात हो रही है? तो देखो, इंसान जैसे आज नज़र आते हैं होमोसेपियंस, वैसे हमेशा नहीं थे। आपने I am sure ये वाला फोटो कभी ना कभी जीवन में देखा होगा। तो हम यहाँ पहले बंदर से शुरू हुए, फिर धीरे धीरे ये बंदर खड़ा हुआ, फिर इंसान के रूप में इसने शक्ल ली, फिर थोड़ा ऐसा हुआ और अल्टीमेटली होमोसेपियंस बन गया। तो इस इवोल्यूशन के क्रम में जब हम इंसान बने, उससे जस्ट पहले वाली जो स्टेज थी वो थी neanderthal man की। तो होमो निएंडरथैलेंसिस ये इसका ऑफिशियल नाम है। और ये भी आप याद रख सकते हैं कि इंसान का जो ओरिजिन है वो ऑस्ट्रेलोपिथेकस से हुआ है। ऑस्ट्रेलोपिथेकस अफ्रीकानस ये होमोजेनस का पहला वो बताया जाता है स्पीशीज़, और धीरे धीरे उससे होमो हैबिलिस, फिर होमो इरेक्टस, फिर neanderthal man और फाइनली होमो सेपियंस आया। तो ये हमारा एवोल्यूशन का क्रम है, ठीक है, होमो सेपियंस का। और अब neanderthal man आज की तारीख में कहाँ है? तो देखो, neanderthal को हमने मार दिया, खत्म कर दिया। neanderthal जो है वो हमारे सामने यानी होमो सेपियंस के सामने टिक नहीं पाए। हम एक नई स्पीशीज़ थी, हम एक नई स्पीशीज़ थे, हमारे और निएंडरथल्स के बीच में कई जगह लड़ाइयाँ भी हुई और हमने निएंडरथल्स को बेसिकली इवोल्यूशन की रेस में पीछे छोड़ दिया। तो अब अगर आप इनका स्कल स्ट्रक्चर देखें, जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एंथ्रोपोलॉजी पढ़ने वाले इससे अवगत होंगे कि आप इनकी जो शक्ल का फॉर्मेशन है, स्कल स्ट्रक्चर है वो देखें, नेज़ल यहाँ पर स्ट्रक्चर को देखें, तो ये धीरे धीरे चेंज होता जाता है। और यहाँ neanderthal man जो है वो इंसान के सबसे नज़दीकी रिश्तेदार आप कह सकते हैं। तो इस होमो निएंडरथैलेंसिस को कॉमनली जब neanderthal कहा जाता है, इनकी उत्पत्ति कब हुई? तो इनकी उत्पत्ति हुई थी लगभग दो लाख साल पहले प्लीस्टोसीन एपोच में, जो आइस एज के नाम से भी फेमस है। neanderthal man के नाम पर एक सबसे बड़ा जो सबसे बड़ी उपलब्धि जो है वो ये कि इसने आग लगानी सीखी, how to light a fire, ये इन्होंने सीखा। और ये रहते कहाँ थे? मेनली यूरेशिया वाला जो कॉन्टिनेंट है इस एरिया में इनका रहना था और यहीं से इनके सबसे ज़्यादा स्केलेटन्स हमें देखने को मिलते हैं।
तो ये एक Neanderthal स्कल है जो बर्लिन के न्यूज़ म्यूजियम से लिया गया है ये फोटोग्राफ, और यहाँ पर आप एक Neanderthal की ग्रेव देख सकते हैं और ये उनके टूल्स हैं, तो ये टूल्स का भी इस्तेमाल करते थे। अब आर्टिस्ट इनके स्कल्स के बेसिस पर, इनकी हड्डियों के बेसिस पर इनके चेहरे को रिक्रिएट करते हैं, तो कुछ इस प्रकार की शक्ल इनकी बनती है अकॉर्डिंग टू थ्री डी मॉडल्स। और ये Neanderthal man पच्चीस हज़ार साल पहले एक्सटिंक्ट हो गया था। निएंडरथल्स की एक और खासियत ये थी कि उन्होंने सबसे पहली बार अफ्रीका के बाहर रहना सीखा, अडॉप्ट किया। इंसान की उत्पत्ति जब हुई थी तब हम अफ्रीका में ही रहते थे, लेकिन अब अफ्रीका से बाहर निकलकर Neanderthal man ने दूसरी जगहों पर भी रहना सीखा और इन्फेक्शियस डिजीजेस के प्रति इन्होंने रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता डेवलप करी। मॉडर्न ह्यूमंस जो हैं वो भी अफ्रीका में ही ओरिजिन हुए हैं और Neanderthal और मॉडर्न ह्यूमंस के बीच में इंटरब्रीडिंग हुई। अब ऑफ कोर्स आसपास रहते थे तो कई कॉलोनीज Neanderthal की थी, उनके आसपास ह्यूमन मॉडर्न ह्यूमंस यानी होमोसेपियंस भी थे, तो इनके बीच में इंटरब्रीडिंग हुई और इस इंटरब्रीडिंग के कारण, जो कि पैंतीस हज़ार से चौबीस हज़ार साल पहले हुआ था, उसके कारण दोनों स्पीशीज़ को कई सारे वायरसेस का भी एक्सपोजर मिला और कुछ जीन वेरिएंट भी एक्सचेंज हो गए, जिसके कारण आज तक हमें कुछ वायरसेस के खिलाफ रेजिस्टेंस मिलती है, क्योंकि दोनों अलग-अलग वायरसेस से एक्सपोज थे। दोनों के जब जीन्स इंटरमिक्स हुए तब उसके कारण जो आज की इंसान की जो पीढ़ी है उसको ये फ़ायदा मिला कि वायरसेस के प्रति हमारे अंदर रेजिस्टेंस बढ़ी हुई है। वैसे इस प्रकार का रिसर्च कोई नया नहीं है, कुछ साल पहले हेलिकोबैक्टर पाइलोरी पर भी इसी प्रकार का रिसर्च हुआ था। हेलिकोबैक्टर पाइलोरी वो बैक्टीरिया है जो हमारे पेट में अल्सर करवाता है, तो उससे भी बचाव देता है कुछ पर्टिकुलर जीन सीक्वेंस जो Neanderthal से हमें मिला है। ये रिसर्च भी कुछ साल पहले हो गई थी और इसी के बेसिस पर आप देख सकते हैं कुछ कुछ सिमिलर रिसर्च अभी करी गई है। तो अभी ये जो covid 19 और Neanderthal का कनेक्शन है ये कैसे आया? देखो, दिसंबर 2020 में यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबरा, जो कि यूके में स्थित है, उसने ये पता किया कि कुछ जीन वेरिएंट्स हैं जो क्रोमोसोम नंबर 12 पर लोकेटेड हैं, ये सीवियर इलनेस का रिस्क रिड्यूस करते हैं। यानी कि जिन लोगों में ये पर्टिकुलर जीन वेरिएंट्स थे वो या तो आईसीयू में नहीं गए या फिर उनको जब बीमारी हुई covid 19 तो इतनी सीवियर नहीं हुई। तो ये 22% रिस्क कम कर देता है अगर ये particular gene variant chromosome number 12 पर मिलता है। अब क्रोमोसोम नंबर 12 कोई छोटा मोटा क्रोमोसोम नहीं है, इसमें 134 मिलियन बेस पेयर्स होते हैं डीएनए के अंदर और ये टोटल डीएनए का 4 से 4.5% बनाता है। तो इस पूरे क्रोमोसोम नंबर 12 के डीएनए को स्टडी किया गया। और क्यों स्टडी किया गया? क्योंकि जब इंग्लैंड का ये रिसर्च जापान और जर्मनी के साइंटिस्ट ने देखा तो उनका इंटरेस्ट इसमें जागा वो ये जानना चाहते थे कि एग्जैक्टली इस क्रोमोसोम नंबर 12 पे भी वो कौन सा जीन वेरिएंट है जिसके कारण ये 22% रिस्क covid का कम हो रहा था और जिसके कारण आईसीयू एडमिशंस नहीं हो रहे थे। तो उन्होंने इस पर इन डेप्थ रिसर्च किया और यही वो रिसर्च है जो अब जाकर न्यूज़ में आया है। तो देखो, साइंस ऐसे ही बनती है, साइंस ऐसे ही डेवलप होती है। You have to build knowledge upon knowledge. तो यहाँ से आप भी एक सीख लो कि आप बेसिक जब पढ़ोगे तभी आप आगे का एडवांस लेवल सीख पाओगे, समझ पाओगे। तो आपको भी स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना है जैसे साइंटिस्ट आगे बढ़ते हैं। तो ये वाला जो लेटेस्ट रिसर्च है इसमें दो इंस्टीट्यूट शामिल थे, नाम याद रख सको तो रख लेना, Okinawa Institute of Science and Technology Graduate University और Max Planck Institute for Evolutionary Biology in Germany. तो जापान और जर्मनी, इन दोनों कंट्रीज़ के संस्थानों ने आपस में कोऑर्डिनेट किया और इन्होंने ये पता किया कि ये जो जीन वेरिएंट है जिसके कारण 22% रिस्क कम हो रहा है, ये Neanderthal स्पेसिमेंट्स में भी मिलता है, क्योंकि हमें जो निएंडरथल्स के स्पेसिमेन मिले हैं या Neanderthal के जो भी अवशेष मिले हैं उससे हमने उनका भी जीन सीक्वेंस पूरा बना रखा है। तो जब ये जीन वेरिएंट्स देखे गए तो इन्होंने देखा कि ये कॉमन है निएंडरथल्स से, और कौन से स्पेसिफिक Neanderthal के इन्होंने जीन सीक्वेंस देखे। एक 50,000 ओल्ड ईयर Neanderthal है जो क्रोएशिया में पाया गया था, उसका स्केलेटन, एक 70,000 ईयर ओल्ड स्पेसिमेन है जो साइबेरिया से मिला था, और एक और है जो साइबेरिया से मिला। तो इनके जीन सीक्वेंसेस को जब मैच किया गया तो वो इस क्रोमोसोम 12 के जीन वेरिएंट से मैच कर गए। ठीक है, तो इस स्टडी में क्या पता चला है कि ये जो जीन वेरिएंट है ये 75,000 कैरेक्टर लंबा है और ये जहाँ पाया जाता है वहाँ पर COVID 19 की सीवियरिटी थोड़ी कम होती है। तो इसमें तीन जीन्स हैं इस सीक्वेंस में जो कि एंजाइम्स प्रोड्यूस करते हैं वायरल इन्फेक्शन से लड़ने के लिए। तो ये वो एंजाइम है जो आमतौर पर शरीर में एक्टिवेट होते हैं जब एक वायरस हमारे शरीर के सेल्स पर हमला करता है, लेकिन इसमें इस Neanderthal जीन में ऑलरेडी वो वाली क्षमता पहले से मौजूद है कि वो डायरेक्टली उस एंजाइम को बना देता है जो वायरस से लड़ने के लिए काम में आते हैं। और इसी प्रकार से ये Neanderthal जीन जिसके अंदर होते हैं उसके शरीर के अंदर वायरस COVID 19 से लड़ने की जो क्षमता है वो थोड़ी जल्दी स्टार्ट हो जाती है, वो बायोलॉजिकल प्रोसेस पूरा किक स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर बहुत समय नहीं लगता, बहुत ही जल्दी से ये प्रोसेस शुरू हो जाता है और इसीलिए डिजीज़ की जो सिवियरिटी है वो थोड़ी कम हो जाती है। इतने तीव्र इन्फेक्शन नहीं होते उन लोगों को जिनमें ये Neanderthal वाले जीन्स मौजूद हैं। तो भारत की अगर हम बात करें तो ये वाला जीन वेरिएंट लगभग 50% गुजरात की आबादी में देखा जाता है और 48% तेलुगु आबादी में भी देखा जाता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि तेलंगाना या आंध्र प्रदेश के अंदर COVID 19 कम फैलेगा, नहीं, मैं बात कर रहा हूँ सीवियरिटी की कि कितने लोग आईसीयू तक जाएंगे, कितनों को ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ेगी या कितनों को बहुत ज़्यादा सीवियर इलनेस होगी। ठीक है, अब मैंने आपसे जो सवाल पूछा था डेनिसोवन, उसका नाम एक बार लेक्चर में आया था, अगर आपने पढ़ा हो तो ध्यान से। तो बेसिकली डेनिसोवन किसको कहते हैं हम? निएंडरथल्स को ही कहते हैं। डेनिसोवन्स या डेनिसोवा होमोनिम्स, ये एक एक्सटिंक्ट स्पीशीज़ है जो Neanderthal man की एक सब स्पीशीज़ है, यानी कि Neanderthal के अंदर भी एक सब स्पीशीज़ है और इनको भी अर्ली ह्यूमंस कहा जाता है। इनका नाम कहाँ से आया? डेनिसोवा नाम की एक केव है दक्षिणी साइबेरिया में, जहाँ से कुछ हड्डियाँ और दांत पाए गए थे इस डेनिसोवन स्पीशीज़ के, और इसीलिए इसको डेनिसोवा, डेनिसोवन कहा जाता है या डेनिसोवा भी कहा जाता है। तो ये सवाल यूपीएससी प्रीलिम्स 2019 में पूछा गया था। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। ऑलमोस्ट 40% व्यूअर्स जो हैं अभी तक चैनल के, उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। So please hit the subscribe button and thank you very much for watching this. Have a great day.